नमस्ते, आज आप पहुँचे हैं Laguna Beach Resort में, जो कि लोकेटेड है कोंकण कोस्ट में मुंबई पे, which is around 270 kilometres from Mumbai. और रास्ता थोड़ा यहाँ पे बहुत ख़राब मिलेगा आपको आने के टाइम, सो it's better आप अगर गोवा मुंबई हाईवे पकड़ के आए तो आप अच्छे से इजीली थोड़ा पहुँच सकते हैं। फिर भी आपको लगभग 7-8 घंटे लग जाएंगे पहुँचने के लिए मुंबई वर्ली या कोलाबा लोकेशन से murud बीच पे। तो हमने Laguna Beach Resort बुक किया हुआ था उनके वेबसाइट पे डायरेक्टली जाके, which costed us 3000 rupees per room per night, जो कि एक अच्छा सा एसी रूम था, एसी डिलक्स रूम था। और ब्रेकफास्ट कॉम्प्लीमेंट्री था, जिसमें पोहा, उपमा, ब्रेड, अंडे के से आपको एक ही चूज़ करना है, एंड कॉम्प्लीमेंट्री टी और कॉफ़ी। बाकी आपको लंच एंड डिनर पेड था। यहाँ पे बार फैसिलिटी भी है resort पे, which is one of its kind ये एरिया पे। जो resort लोकेटेड है वो बहुत ही एक अच्छा लश ग्रीन लोकेशन पे है और एकदम बीच के सामने ही है। अगर आप resort के पीछे जाएंगे तो डायरेक्टली बीच आपको दिखेगा एंड रात को बीच का आवाज़ भी सुनाई देता है। बहुत ही अच्छा लोकेशन है अगर आप स्टे करना चाहते हैं just for a weekend get away. So हमने मुंबई से शुरू किया सैटरडे मॉर्निंग को around 8-8:30 in the morning, and Mumbai से निकल के नवी मुंबई होके हम murud के लिए निकल गए। तो रास्ते में थोड़ा बहुत गूगल मैप्स का जो हमें रोड दिखाया, शॉर्टेस्ट रोड, वो एक्चुअली बहुत ही ख़राब रास्ता था, लोनावला लेके जो रास्ता निकलता है। तो आप ट्राई कीजिए वो रास्ते पे नहीं जाने के लिए, because it's a very dangerous road and completely hilly area पे रोड है और रास्ता बहुत ही ख़राब होता है। तो आप गोवा मुंबई हाईवे पे जाएंगे तो बेटर है आपके लिए। तो murud जाने के लिए आपको बेसिकली रत्नागिरी जाना पड़ेगा। रत्नागिरी डिस्ट्रिक्ट में murud आता है और dapoli से कुछ 7-8 किलोमीटर आगे जाना पड़ेगा murud बीच में पहुंचने के लिए। dapoli यहाँ का सबसे बड़ा टाउन है ये एरिया का, कोंकण कोस्ट में, और वहाँ पे आपको ऑलमोस्ट सब चीज़ मिल जाएगा। जो resort लोकेशन है it is ideal for a get away, इसलिए थोड़ा बहुत आपका नेट का कनेक्टिविटी मिल नहीं पाएगा, बट वाईफाई फुल resort में मिलता है, अवेलेबल है इन केस you require it, सबके लिए मिल जाता है। सो जिस दिन हम पहुँचे वो तो उस दिन काफ़ी लेट हो गया था, around late in the evening 8 और 8:30 पे हम जाके पहुँचे resort पे। सो नेक्स्ट डे मॉर्निंग ही हम निकल गए सुबह एक जॉगिंग के लिए बीच में। उसके बाद बहुत सारे बीच के एक्टिविटीज़ भी था, watersports, dolphin watching जो कि यहाँ का सबसे फेमस एक्टिविटी है, तो उसके लिए सुबह से हम निकल गए। You can view this wonderful sight, this is just before sunrise.
जो बीच है वो काफ़ी क्लीन है यहाँ का बीच। अगर आप मुंबई से जाएंगे तो आपको तो बहुत ही ज़्यादा क्लीन लगेगा बीच यहाँ का, और पानी भी काफ़ी अच्छा है, इसलिए डॉल्फिन्स आते हैं और रहते भी हैं यहाँ पे। यहाँ पे dolphin वॉचिंग का मैं आपको एक अलग सा सेपरेट वीडियो बनाई हूँ जहाँ का सब डिटेल्स मैं आपको दूंगी dolphin वॉचिंग के लिए। बाकी दूसरे watersports आप भी कर सकते हैं।
ये जो मेरे पीछे आप बैकग्राउंड पे जो देख सकते हैं, यहाँ से आपको dolphin वॉच के लिए लेके जाते हैं। यहाँ से murud बीच है ये, और हम यहाँ पे Laguna Beach Resort पे ठहरे हुए हैं। सो यहाँ से आपको dolphin देखने के लिए लेके जाते हैं और उसके लिए पर हेड आपका लेते हैं 250 rupees, even for children more than 3 years, और अडल्ट्स का भी 250 रुपीज़ ही रहता है। चिल्ड्रन के लिए कुछ कम पैसे, वैसे कुछ भी नहीं है। और यहाँ पे अंदर आपको लेके जाते हैं almost like half an hour, और वैसे कुछ टिकटिंग सिस्टम नहीं है, वो first come first serve basis पे रहता है। आपको यहाँ सुबह ऑलमोस्ट बाई 7:30 बोट्स आके यहाँ पे आप जैसे देख सकते हैं ये बोट्स आके लग जाते हैं, और ये सब बोट्स आपको सी में ऑलमोस्ट 10 किलोमीटर तक अंदर लेके जाते हैं। 10 किलोमीटर के बाद यहाँ पे रहता है आपका जो इंटरनेशनल बॉर्डर, तो इंटरनेशनल बॉर्डर से पहले ही आपको लौट के आना पड़ता है। और आप जब सुबह 7:30 टू 10 के अंदर जब भी जाएंगे dolphin वॉच के लिए, तो आपको आराम से डॉल्फिन्स दिख जाएंगे, क्योंकि ऐसे यहाँ पे बोलने हैं, लोगों का कहना है कि डॉल्फिन्स आफ्टरनून में नहीं दिखते जब ज़्यादा सनरेज आ जाता है। सो dolphin वॉच खाली 7:30 टू 10 o'clock तक ही रहता है। बाकी there are a lot of other water sports also, like parasailing and then water scooter, वो सब है, and you can also try all those activities. So let's see, let's continue the video and watch till the end. Stay tuned.
Murud beach में आप dolphin देखने के बाद और यहाँ पे जो वाटर एक्टिविटीज़ है जैसे पैरासेलिंग हो गया, वाटर स्कूटर हो गया, या बाकी सारे जितने भी एक्टिविटीज़ है जैसे कैमल राइडिंग हो गया एंड ये आपका शोर वाला जो मोटर स्कूटर हो गया वो भी चला सकते हैं। तो करने के बाद आप कार्दे बीच जा सकते हैं। कार्दे बीच जस्ट ये Laguna Beach Resort के टुवर्ड्स लेफ्ट लोकेटेड है, जो कि और भी ज़्यादा अच्छा सुंदर दिखता है क्योंकि छोटा सा एक पहाड़ है वहाँ पे, बहुत ही छोटा सा, और उसका व्यू आप अच्छे से ले सकते हैं। सो एक वंडरफुल एडवेंचरस मॉर्निंग के बाद हम आ गए ब्रेकफास्ट के लिए। ब्रेकफास्ट के बाद हम चले resort घूमने।
और उसके बाद हम लोग ने ये चेंज करके आरसीसी में कंस्ट्रक्शन किया है।
तो इसी हिसाब से एक सस्टेनेबल अपने को सोर्स चाहिए था कि जो अपना
हाँ, सस्टेनेबल, हाँ।
सस्टेनेबल इकोनॉमी के लिए।
हाँ, जो इलेक्ट्रिसिटी बचा सके। और अपने पास कोकोनट के इतने पेड़ है तो उसका जो छिलका है, हाँ, नीचे का जो छिलका है वो तो अपन ऐसे ही फेंक देने वाले थे।
यस, गुड। नेचर से नेचर को ही यूज करो, हाँ। हाँ, वेस्ट हो रहा है।
तो उससे अच्छा अपन ये हॉट बॉयलर के अंदर डाल के वो जला के अपन वो पावर जनरेट करते हैं जो हॉट वाटर होने के लिए।
यूज कर। हम्म।
और इसके लिए वो जो भी अपना जो वुड कटिंग होता है वो उससे भी अपन बचते हैं।
ओके। हाँ।
मतलब पेड़ जो मेन कटिंग होते हैं बहुत जगह पे ये जलाने के लिए, तो इसके लिए और मतलब इलेक्ट्रिसिटी भी बचता है, गैस भी बचता है।
ग्रेट। ग्रेट, हाँ।
और जो ये अपन फेंकने वाली चीज़ बंद है, हाँ, तो वेस्ट यूज हो रहा है, उससे ही अपन पानी गर्म करते हैं।
हम्म। वेस्ट यूज हो रहा है।
और जो इसका हीट रहता है वो ज़्यादा टाइम तक रहता है।
हम्म। हाँ, एग्जैक्टली।
मतलब आपने चेक किया कि एक, हाँ, जैसे कि अपन ने गैस पर एक किया है बॉईल वाटर, एक इसमें से किया है और एक जो गीज़र में पानी किया है, वो दोनों एक तरफ तीन रखा तो आप एक बार टाइम लगा दे दो कि ऐसे ऐसे है तो यही टाइम पे क्या क्या टाइम का टेम्परेचर है वो चेक करने के बाद ये जो है इसके ऊपर अपना ज़्यादा टाइम तक गर्म रहता है पानी, क्योंकि वो वुडन पे और जो ये सब नारियल के छिलके है उसके ऊपर गर्म होता है और उसमें ऑयल रहता है जो नारियल के छिलके रहता है, इसके लिए वो फटाफट से जलता है।
एग्जैक्टली, वाटर भी अच्छा, उसका टेम्परेचर अच्छा है। हाँ। फील किया। हाँ, टोटली डिफरेंट। हाँ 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 हाँ। हम्म, हाँ, वो मेंटेन करते हैं उसको। हाँ।
और जो फ्लेम बनती है वो भी थोड़ी हाई रहती है नॉर्मल वुडन से और इससे।
हम्म।
तो इसके लिए वो ऐसे हम लोग ने कॉन्सेप्ट एक ट्राई किया था और सक्सेस हुआ। और हमारे इधर किधर भी कोई resort ने नहीं, अभी तक किसी ने किया नहीं है, क्योंकि क्या है कि क्या होगा कैसे होगा।
अच्छा, ये आपका खुद का कॉन्सेप्ट कहीं मतलब? अच्छा अच्छा। ये सारा वेस्ट है आपका जो निकलता रहता है।
हाँ, ये सब वेस्ट है और ये नारियल की ये सब ये वेस्ट है
हाँ हाँ हाँ, ये तो हाँ टोटली वेस्ट ही होता है।
अंदर रखा हुआ है। हाँ, ये जो ये कैसे नारियल छिलने के बाद ये छिलका नहीं तो फेंक ही देंगे, इसका कुछ बाकी यूज है पर वो अभी हम लोग
हाँ, एग्जैक्टली।
हाँ, वो कॉयर वगैरह का जैसे मैट
इधर नहीं करते। जैसे धागा बनाते हैं, हाँ
हाँ वो, हाँ।
वो।
धागा बनाते हैं तो इसका वो ये सब ऐसे छिलका बारीक बारीक निकालते हैं और उसके लिए कैसे बड़ी प्रोसेसिंग यूनिट चाहिए और इतना इधर मार्केट नहीं है और मतलब जितना अपना कॉस्ट है बनाने का उससे वो नहीं मिलता है जुलता है, तो इसके लिए
हाँ, निकालते हैं, हाँ। हम्म।
जी जी
वो ज़्यादातर कोई इधर करता नहीं, वो फेंक ही देते हैं।
जी।
तो इसके लिए ये आइडिया लगा कर हमने वो प्लान चालू किया है कि।
ये तो ग्रेट।
नमस्ते sir, thank you so much.
नमस्ते।
इतना अच्छा हमें लग रहा है, आप हमें रुकने के लिए मौका दिया आपके resort पे, Laguna Beach Resort पे, यहाँ पे murud पे हमें बहुत ही अच्छा लग रहा है। आप थोड़ा बहुत दो से तीन लाइन बताएंगे ये resort के बारे में प्लीज़।
नहीं, ये resort हमारा ड्रीम प्रोजेक्ट है, क्योंकि जो आदमी सिटी से आता है उसको बहुत परेशानी या दिमाग का परेशानी ज़्यादा रहती है।
जी जी जी
अभी IT sector में जो लोग हैं उनको इधर आने के बाद उनको शांति से और नेचुरल इसमें रहने का हमारा ज़्यादा से ज़्यादा प्रयास है, ताकि वो शांति से रहे और उनको घर जैसा लगे।
जी जी जी
और फैसिलिटीज़ हम लोग सब सिटी जैसा दिया है, लेकिन हम लोग खुद घरगुती ऐसा समझते हैं उसको, क्योंकि अपना ही घर है ऐसा समझ के ही उनके साथ बातचीत करते हैं और उनको जो कुछ चाहिए वो सब एक कर देते हैं।
जी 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 जी।
तो सर अभी जस्ट आप बोल रहे थे कि ये आपका ड्रीम प्रोजेक्ट है, so can we please know that since when you are actually building this dream and कैसा शुरू हुआ ये resort?
ये एक्चुअली मैं पहला सर्विस करता था, मैं वोल्टास इंटरनेशनल में था, गल्फ में वगैरह था।
जी। अच्छा। जी।
उसी टाइम मैं सोचा था कि अपना गांव जाने।
अरे वाह।
अरे 95 में मैं जब इधर आया तभी इधर थोड़ा थोड़ा टूरिज्म चालू हुआ था।
जी।
तभी से मेरे को एक सपना था कि अपनी अच्छी एथोराइज सैंक्शनिंग बिल्डिंग बने और अपन ज़्यादा से ज़्यादा फैसिलिटीज़ दे सके, क्योंकि आदमी लोग को कैसा है, दिखने में उनको कोकनी स्टाइल मांगता है, लेकिन अंदर के सब फैसिलिटीज़ जो है वो सिटी स्टाइल में होते हैं।
जी। जी। जी।
वो मैंने ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान दे के काम किया है उसके ऊपर।
जी। जी जी। सर ये तो बहुत ही यूनिक चीज़ आपने बोला। बहुत कम ऐसे लोग होते हैं जो बाहर सर्विस करके फिर अपने गांव लौट आते हैं और वहाँ के गांव को डेवलप करते हैं इकोनॉमिकली एंड टूरिज्म के हिसाब से। तो बहुत अच्छी बात है सर। तो इसके पीछे आपके ड्रीम का और कोई आपको सपोर्ट कर रहे हैं आपके फैमिली में, या आप अकेले पूरा चला रहे हैं?
ये सब करने में ज़्यादा से सबसे बड़ा सपोर्ट है मेरे मिसेस का।
अरे वाह।
वो एक्चुअली उसका छोटी से बड़ी थाना में ही हो गई बॉम्बे में, लेकिन उसको बिजनेस का बहुत ज़्यादा, मेरे से ज़्यादा उसको ज़्यादा इंटरेस्ट से उनकी एक तमन्ना थी कि नहीं नहीं अपने को यही स्टाइल में।
जी। जी।
हम लोग शुरू में एक छोटे रूप से एक 6 रूम का ये चालू किया था, लेकिन तभी से उसको एक अपने को भी अच्छा resort बनाना है, क्योंकि हम लोग 25 साल से इसमें काम कर रहे हैं।
जी। अरे
तो आने वाले आदमी को क्या लगता है क्या नहीं चाहिए, ये सब हम लोग पूरे सोच समझ के ये सब बनाया हमने।
जी। जी। जी।
<laughs>
<laughs> नहीं नहीं, बिल्कुल, वो एकदम ईच चीज़ में आपका वो थॉट रिफ्लेक्ट होता है यहाँ पे। आपकी जो सोच है वो हमें हर जगह पता चलता है यहाँ पे। और यहाँ जस्ट हम देख रहे थे भी आज सुबह, इतना सस्टेनेबली आप वाटर हीटिंग कर रहे हैं, जो कि which is itself a innovation, जो कि हमें शहर में आजकल पता नहीं रहता, और इतना अच्छा एनर्जी कंजर्वेशन रहता है। तो सर आपका नेक्स्ट प्लान्स कैसा है resort को और भी डेवलप करने के लिए?
resort resort को डेवलप करने का है मेरे को अभी कोकण स्टाइल में उसको मेरे को ये करने के है, तंबू करने के। तंबू मीन्स क्या उसको इंग्लिश में बोलते हैं, हाँ, ऐसा करने का है कि क्योंकि आदमी को पूरा नेचुरली इसमें रहने का जो आनंद मिलना चाहिए।
बैम्बू। जी। जी जी। अच्छा, वो कैंपिंग जैसा हट।
हाँ, कैंपिंग जैसा, क्योंकि कोई कोई कस्टमर आ जाते हैं, उनको बोलते हैं अरे नहीं मेरे को वो लकड़े का ही मांगता है, लेकिन हमारे इधर समुंदर की नज़दीक है, इसके लिए वो रस्टिक और वो ज़्यादा पकड़ते हैं।
जी। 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 जी जी बिल्कुल।
तो बम्बू को कैसे अपन स्प्रे वगैरह करके उसको मेंटेन कर सकते हैं और उनको भी एक नेचुरल कोकनी हाउस में रहने का
जी।
जी जी जी, ये तो बहुत ही अच्छा आपका आगे स्ट्रैटेजी है, जो कि बिल्कुल हम सभी को अच्छा लगेगा बहुत, जो हम लोग सोचते हैं एक सिटी से बाहर जाके अच्छे रहें या अपना बिजी लाइफ से 2-3 दिन का थोड़ा रिफ्रेश हो जाए।
फीलिंग हो जाएगा। क्या है मैडम कि हर एक आदमी के पास पैसा बहुत है, लेकिन शांति और सुकून नहीं है।
जी, सही बात है, बिल्कुल।
वो लाख लाख 2-2 लाख पेमेंट लेने वाले लोग आते हैं, लेकिन वो इधर आने के बाद रहने के बोलते हैं अरे बाबा बहुत अच्छा लगा, बहुत चैन लगा।
जी। हाँ।
बॉम्बे पुणे में बहुत बड़े बड़े होटल है, लेकिन इधर आने के बाद हमको बहुत ही बढ़िया महसूस होता है।
जी। जी। जी।
और अभी मेरा लड़का IHM student है, वो होटल मैनेजमेंट सीख के आया और उसने 8वीं कक्षा में था तभी बोला था मेरे को कि पापा अपने को इसमें ही आगे करना है और मेरे को इसमें ही इंटरेस्ट है।
जी। जी। अच्छा। जी।
तो उसके वजह से घर के ही आदमी बराबर है तो काम सफल हो जाता है।
जी।
<laughs>
<laughs> बिल्कुल सर। सर आपका मेन चीज़ पूछना मैं भूल गई, आपका नाम।
मेरा नाम प्रबोध रघुनाथ जोशी।
<laughs> जी, बहुत बढ़िया नाम है sir. Thank you so much. And viewers, please don't forget to visit Laguna Beach Resort and meet with Prabodh ji, who is a very sweet man in himself. Thank you Prabodh ji, thanks a lot.
Okay, thank you.
Namaste.
So you just heard from the resort owner Mr. Prabodh Joshi, who is a very helpful and very cooperative person, and उन्होंने हमें बहुत ही मदद किया आसपास के लोकेशन जाने के लिए, साइट सीइंग के लिए, और उन्होंने अपना हॉल भी दे दिया था ऊपर का जो resort का hall for the anniversary celebration, और बहुत अच्छे से अरेंजमेंट भी किया हुआ था। ये resort जो है यहाँ से one of the best resorts है, let me tell you. और यहाँ से आसपास आप घूमने के लिए जा भी सकते हैं बाकी बीचेस जैसे कि Harnai beach, Suvarna Durga fort, Ladghar beach, Keshavraj temple जो कि बहुत ही पास में है, श्री व्याघ्रेश्वर टेम्पल, अंजाले बीच। और यहाँ पे जो कार्डे बीच है वहाँ पे भी टर्टल ब्रीडिंग होता है। अगर आप सही टाइम पे जाते हैं अंजाले बीच या कार्डे बीच पे, आपको टर्टल ब्रीडिंग देखने को मिलेगा अराउंड मार्च मंथ पे। ये एक resort का टोटल ओवरव्यू है। आप देख सकते हैं कितना अनोखा तरीका से और कितना सुंदर से नेचुरल सीनिक लोकेशन के अंदर बनाया हुआ है ये resort. यहाँ पे आपको सब फैसिलिटी बहुत ही इजीली अवेलेबल रहेगा। You have a beautiful swing also in front. दो स्विंग्स हैं जहाँ पे आप आराम से लेट के काम कर सकते हैं, नहीं तो just you can enjoy and relax. ये है सनसेट का time, which is just at the back of the resort. We are going towards the sea, which is very beautiful from this Murud beach. And यहाँ पे सनसेट के टाइम पे भी आपको सब वाटर एक्टिविटीज़ करने के लिए मिल सकता है। और यहाँ पे जो बाकी छोटा छोटा सी एनिमल्स है जैसे स्टार फिश वगैरह, वो भी दिखते हैं आपको बीच पे अपार्ट फ्रॉम dolphin. मैंने एक अलग सा कम्प्लीटली वीडियो बनाया हुआ है on dolphin watching, on Keshavraj temple and also on Mahabaleshwar, which we went while returning to Mumbai on the way. So please do subscribe to my channel and hit the bell icon ताकि जब भी एक नया वीडियो आए आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा। And please do like and share my video so that you will get to know a lot more new videos also, and I will also be motivated to make these videos for you. यहाँ पे बीच पे भी आपको बहुत ही तरह से खाना सब मिल जाता है, जैसे चाट हो गया, पाव भाजी हो गया, मिसाल पाव, then आपका समोसा, मैगी, ऑमलेट और आपका जो टिपिकल कोंकण का फेमस खाना सब है, थाली पीठ वगैरह, वो सब मिल जाते हैं। Then यहाँ पे जो ये जो रेस्तरां आप देख रहे हैं ये बीच पे लोकेटेड है, छोटे छोटे रेस्तरां चाय के साथ, ये सब आपको यहाँ पे खाने के लिए मिल जाता है बहुत ही आराम से और कम दाम में भी। So this is my video, please do like and subscribe.